स्विफ्ट नाम आते ही गाड़ी का तो भाई वो सेफ्टी को रिलेट करते हैं कि भाई सेफ्टी नहीं होगी गाड़ी के अंदर, जैसे कि स्विफ्ट है तो। पूरी गैंगस्टर कार की जैसी इसकी लुक है भाई, देखो ना ये। क्यों लेनी चाहिए मेरे को पता है सबसे ज्यादा क्या अच्छा लगता है इस गाड़ी का भाई, इसका राज क्या है, ये बोनट जो ऊपर है, ये करूंगा तो लो भाई फुल तूफान आ जाएगा, फिर आगे नॉर्मल, ठीक है। सबसे पहले मेन चीज़ जब आप इसको लेने जाओ ना भाई, इसकी जो लुक है भाई वो एक तो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है। मैक्स एसी, बस ये ना एक थोड़ा सा चीप लगता है, ये लिखा हुआ है ना मैक्स एसी, कि मतलब बेस मॉडल में भी इतनी सारी चीज़ें दी गई हैं, पूरे एक डिस्प्ले ना ये अच्छी सी लगती है ऐसे दिखती हुई ना। सात पैंतीस पता नहीं शायद बीस के आसपास ये मेरे को पड़ी थी। Hey guys, welcome back to my channel, hope करता हूँ सब बढ़िया हो गए, मस्त हो गए। तो गाइस जैसा आपने लास्ट वाली वीडियो देख ली होगी, हमने इसकी झिक्के बुराई करी है बढ़िया।
ओके।
आज इसकी तारीफ करने वाले हैं, आज तारीफ के पुल बांध देंगे इसके। जो चीज़ है तारीफ एक, जो इसकी तारीफ करने के लायक है वो सारी चीज़ें आपको बताऊंगा कि क्या चीज़ है इसमें जो इसको और गाड़ियों से अलग करती है और जो इसको अच्छा बनाती है। बुराई वगैरह मैंने आपको दिखा दी थी लास्ट वीडियो में। आज इसके भाई हम इसके पॉजिटिव के बारे में बात करने वाले हैं, क्या क्या इसके Positive Points हैं। तो अगर मैं बात करूं जितनी मैंने गाड़ी चलाई है ये अभी तक के, तो जो जो मैंने फेस करे हैं, सबसे पहले मेन चीज़ जब आप इसको लेने जाओ ना भाई, इसकी जो लुक है भाई वो एक तो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है, और ऊपर से मैंने इसको भाई ब्लैक करा दिया, तो उसके बाद तो ये भाई ये लगी रही है हटो बचो, और ऊपर से Alloy Wheels लगाने के बाद। तो अगर आप स्टॉक लोगे तो स्टॉक की हाइट कम मिलेगी। ये अब इसकी हाइट जो हो रही है ना भाई, ये ब्रीज़ा के इक्वल हो रही है, मतलब कि आप अगर बेस मॉडल बिल्कुल स्टॉक ब्रीज़ा देखोगे तो उसकी हाइट इसकी बराबर है बिल्कुल, जिस टाइम पे अभी है इसकी जो हाइट है एक्चुअल। अभी आपको कैमरे में पता नहीं लग रही होगी। इसके अंदर जो बीस इंच के हमने अलॉय डाल दिए हैं, तो भाई क्या इसको और गाड़ी से अलग करती है, मेन चीज़ है भाई इसकी लुक। अगर मैं इसका लोगो हटा दूँ ना भाई, आप पहचानने में मजबूर हो जाओगे भाई ये गाड़ी है कौन सी। और ऊपर से भाई मैंने इसकी हेडलाइट भी चेंज करा रखी है, जिससे कि डीआरएल वगैरह डीमन आई है, और जो कि एक नंबर ही अलग लगती है। अगर मैं तुम्हें ऑन करके दिखाना चाहूँ ना, तो ये इसके अंदर टॉप मॉडल की हेडलाइट डली हुई है, ऊपर से डीमन आई भी हुई है। और जो भी मैं चीज़ें दिखा रहा हूँ, बता रहा हूँ, जो जो गाड़ी में हुई है उसके ऊपर सारी डेडिकेटेड वीडियोज़ हैं मेरे चैनल पे, आप जाके देख सकते हो, चाहे वो हेडलाइट हो या Alloy Wheels हो या कोई भी छोटी मोटी चीज़ें हों। अगर मैं दिखाना चाहूँ तो भाई अब देखो डीआरएल ऑन हो चुकी है। अब तो भाई जो लुक आ रही है ना, ये देखो भाई पूरी एक तो पूरी गैंगस्टर कार की जैसी इसकी लुक है भाई। देखो ना ये ब्लैक में तो भाई ये पूरी गैंगस्टर लग रही है, देखो क्या ही अल्टीमेट लग रही है। तो डीआरएल के बाद जो लुक आ रही है वो एक नंबर है। बात करें फ्रंट फेस इसका बहुत अच्छा है, बस ये कि इसका ये बोनट है ना यहाँ से उठा हुआ सा लगता है, तो ये थोड़ा सा एक अजीब लगता है। आप रोज़ देखते रहोगे ना तो इतना कुछ फील नहीं होता। तो मेन चीज़ कंपनी इसकी भाई ग्लॉसी ग्रिल देती है ब्लैक, जो कि भाई बहुत बढ़िया है, कोई मैट वगैरह नहीं है, पेंट कराने की ज़रूरत नहीं है। इसका ये वाला, इसका ये वाला पार्ट ना भाई ये मैट आता था, ये हमने भाई ब्लैक पियानो ब्लैक करा दिया है पेंट पूरा। और ये इसके कवर आते थे तो ये भी हमने पियानो ब्लैक पूरे करा दिए हैं, ग्लॉसी ब्लैक जिसको बोलते हैं। अगर किसी को पियानो समझना आ रहा हो तो भाई ये पूरा ग्लॉसी ब्लैक रहने वाला है, पूरा ही हमने करा दिया है जैसा आपको दिख रहा होगा। और मेन चीज़ बात करते हैं इसकी साइड लुक की। साइड लुक भी भाई बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव है। पीछे की लुक की बात करूँ ना भाई मैं, तो वो तो भाई है ही अल्टीमेट। इसकी जो टेल लाइट है ना भाई, बाहर से आफ्टर मार्केट तो भाई चेंज कराने की ज़रूरत नहीं है। बहुत बंदे बोलते हैं तरुण भाई आपने लाइट चेंज करा दी क्या? मैंने कि भाई नहीं यार, ये तो वैसी है जो कंपनी से आती है, तो स्टॉक लाइट ही भाई कंपनी ने बहुत ही ज़्यादा इसके अंदर अच्छी दी है। बात करते हैं इंजन में भाई पावर कम है इसकी, जैसे मैंने लास्ट वीडियो में बता दी बता ही दिया था। कंपनी ने भाई ये वाला पार्ट इसका पियानो ब्लैक दिया है और बहुत अच्छा करा कि इसका हैंडल यहाँ से निकाल के यहाँ लगा दिया, अब थोड़ी और अच्छी लगती है। वो भी अच्छा था उस गाड़ी में, वो सूट करता है, इसमें भाई ये सूट कर रहा है। बाहर की तरफ से तो भाई ऐसा कुछ रहने वाला है। इसकी लुक एक ना भाई कैसे बताऊँ मैं ना, एक मिनी कूपर टाइप है। और ये एक जो इसकी लाइन आ रही है ना, ये यहाँ से स्टार्ट होती है ऐसे घूमती हुई पूरी फ्रंट बोनट से ये मैच होती हुई। आप सोचते हो कि भाई इसका राज क्या है, ये बोनट जो ऊपर है, तो ये यही राज है इसका कि ये लाइन से ऐसे पूरा मैचिंग के साथ बनाया हुआ है यहाँ से होके, और यहाँ पूरा डिग्गी में पूरा जॉइंट हो गया, ऐसे कुछ आ रहा है। तो ये पूरा एक ये लाइन आप मान सकते हो, ये ऐसे कुछ एज है, तो पूरा ऐसे बोल्ड है, पूरा ऐसे घूम के पूरी गाड़ी के ऊपर रहने वाला है। बम्पर बहुत हल्के हैं गाड़ी के, जैसा मैंने पिछली वीडियो में बता दिया था। और भाई इसकी डिग्गी भी एक तो ऐसे लगते हैं जैसे सेकंड जनरेशन की स्विफ्ट थी ना, उससे मिलती जुलती इसकी डिग्गी रहने वाली है। अंदर की तरफ चलें, अंदर से अगर मैं दिखाना चाहूँ तो कंपनी ने भाई मेरे को दी थी इसमें सेंटर लॉकिंग। अगर मैं दिखाऊँ इसकी चाबी, तो चाबी भाई बहुत अच्छी दी है बेस मॉडल के हिसाब से, सेंटर लॉकिंग वाली रहने वाली है। इसके ऊपर मैंने कवर लगाया हुआ है, कहीं बहुत बंदे सोच रहे हो तो। और पावर विंडो इसकी आती है भाई, ये इतना पार्ट ये कंपनी से ही आता है इसका ना, ये अगर मैं दिखाना चाहूँ ये स्विच नहीं आता, ये मैंने अलग से लगाया हुआ है ये साइड मिरर के लिए। तो ये इसके मिरर भी चेंज है भाई, बंदे सोच रहे हो तो मिरर भी इसके चेंज है। मैंने ना पूरी ये टॉप मॉडल बनवा दी है अभी, बस ये हैंडल वगैरह और गियर नोब वगैरह छोड़ के। तो इसके अंदर ना भाई ये इतना इतना कुछ पार्ट आता है, तो बहुत सही है। नहीं तो पिछली वाली अगर देखोगे ना, पिछली वाली जो स्विफ्ट थी उसमें वो था हाथ से उतारने वाला। इधर ना बेस मॉडल में आपको ये मिल जाते हैं। और गाड़ी भाई ये ऑन रोड ऐसी पड़ती है सात चालीस, सात पैंतीस, पैंतीस के आसपास। अगर आप कुछ चीज़ एड ऑन कराओगे, जैसे पाँच साल वाले भाई एक्सटेंड वारंटी वगैरह कराओगे, तो उससे थोड़ी सी आपको ऊपर नीचे पड़ जाती है। मेरे को जो पड़ी थी भाई ये अप्रोक्स ऐसी पड़ी थी, अगर विदाउट किसी चीज़ के, मतलब कि अगर मैं पाँच साल वाली वारंटी वगैरह सब हटा दूँ तो सात सात पैंतीस पता नहीं शायद बीस के आसपास ये मेरे को पड़ी थी। वारंटी वगैरह लगा लगा के लगा वगा के सारी चीज़ करके, तो फिर ये मेरे को पड़ी है भाई ये सात पैंतालीस या शायद उससे ऊपर की, वो एग्जैक्ट मैंने देखा नहीं है। बात करते हैं इसके डोर पैनल की। डोर पैनल भाई इसके बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, ये डिज़ाइन बहुत अच्छा लगता है मेरे को। और एक जो ये जिगजैग वाला ये डिज़ाइन आ रहा है ना इसके ऊपर, ये बहुत अच्छा लगता है कि मतलब बेस मॉडल में भी इतनी सारी चीज़ें दी गई हैं। टॉप मॉडल में ये वाला पार्ट भाई सिल्वर आता है, इसके अंदर ये ब्लैक ही है।
मतलब कंपेयर भी करके बता रहा हूँ आपको कि टॉप में क्या आता है और उसमें क्या आता है, ठीक है। इसके गत्ते भाई स्क्रैचेस वगैरह बहुत जल्दी आती है, जैसे आपको दिख रही होंगी छोटी छोटी, तो ये बहुत जल्दी स्क्रैचेस वगैरह और मिट्टी पकड़ते हैं। बात कर लेते हैं, इधर ये आपको ट्रैक्शन कंट्रोल मिल जाता है, इधर ये ऑटो ऑफ मिल जाता है। ये वाला भाई स्विच मैंने लगाया है अलग से फॉग लाइट के लिए, पूरी वाली वीडियो अगर किसी ने देखी नहीं है तो वो जाके देख लेना। और इसके जो स्टीयरिंग की बात करें, स्टीयरिंग भाई ये टॉप मॉडल वाला इसका स्टीयरिंग मैंने इंस्टॉल करवाया है इसके अंदर, नहीं तो इसके अंदर भाई वो आता है बेसिक सा। और मैं आपको एक बार ऑन करके दिखाता हूँ इसको। तो भाई पता है क्यों लेनी चाहिए मेरे को, पता है सबसे ज़्यादा क्या अच्छा लगता है इस गाड़ी का? सबसे ज़्यादा अगर मेरे मेरे से पूछा जाए तो इसके एक फ्रंट फेस और इसका ये मीटर बहुत अच्छा लगता है, एक थोड़ा उससे फ्रॉन्क्स से मिलता जुलता सा इसका मीटर रहने वाला है। ये देखो इसकी जो ये है ना सुई देखो भाई, ये ना एक स्पोर्टी वाली है, एक अलग ही नेक्स्ट लेवल चीज़ भाई जिसमें दिखती है। तो ये मैंने इसका स्टीयरिंग है ना भाई ये चेंज करा है, बहुत बंदे सोचे। और ये भाई ऐसे ऊपर भी हो जाता है, अगर मैं दिखाना चाहूँ तो ये देखो, ये देखो भाई, ठीक है ना। तो ये टिल्ट भी हो जाता है। तो इधर ये पूरी नॉब है, अगर मैं इसको ऐसे बंद कर दूंगा लो तो अब नहीं होगा, ठीक है। तो मेरे को नीचे चलाने में इसको बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। जब बंदा अल्टो से सीधा इस पर स्विच करे तो भाई चीज़ें तो अच्छी लगने लगती है। तो भाई अल्टो की भी एक अलग बात है। तो ये देखो अगर मैं दिखाना चाहूँ, इसमें पीछे भाई पीछे वाले पैसेंजर के लिए भी भाई सीट सीट बेल्ट दिया, उसके भी भाई इसमें आपको सेंसर वगैरह दिख रहे होंगे, तीनों के पीछे रहने वाले हैं। तो एवरेज की बात करूँ, ये चौदह दिखा रही है, पर दस की एवरेज की अभी मेरी सिटी में है, अट्ठारह की एवरेज हाईवे पे दे रही है। सिटी की एवरेज हम एक बार और हम निकाल के दिखाएंगे आपको, एक लीटर पे कितने चलने वाली है वो आप ज़रूर देखना। अभी जो मेरी गाड़ी भाई चल चुकी है वो चल गई है सोलह सौ अट्ठारह किलोमीटर मैंने इसको चला दिया है। तो भाई इसका ये डैशबोर्ड मेरे को बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। एक तो ये ना ये वाला फेस जो इतना आप देखोगे ना, ये इस तरफ टिल्ट है ऐसे, मतलब कि ड्राइवर साइड। और इसके भाई ये मैनुअल एसी इसमें मिलता है, ये पूरे एक डिस्प्ले ना ये अच्छी सी लगती है, ऐसे दिखती हुई ना। इसको ऐसे करोगे तो हवा तेज हो गई, इसे करोगे तो कम हो गई। ये पीछे रियर के लिए दिया हुआ है, डिफोगर के लिए भाई पीछे ना डिफोगर वगैरह लगे हुए हैं उसके लिए है। और इससे भाई बहुत बंदे सोच रहे होंगे कि इसका ये मोड कहाँ से चेंज होता है। देखो ये पैर पे आ गया, इसको क्लिक करूँगा तो पैरों पे आ रही है, ये करा तो आगे चली गई फ्रंट पे, ये आगे पूरी फेस पे, ठीक है। ऐसी रहने वाला है ये मैक्स एसी। बस ये ना एक थोड़ा सा चीप लगता है, ये लिखा हुआ है ना मैक्स एसी, इससे बढ़िया तो हाई कर देते इसको, लिखा हुआ ना अच्छा लगता है। ये मतलब ऐसा दिखाता है कि हाँ भाई कुछ चीप सा है मैक्स, मतलब यार कोई हाई लिख देते हाई एसी तो थोड़ा अच्छा सा लगता, तो ये गंदा सा लगता है मेरे को ना एक इसके अंदर। ये करूँगा तो लो भाई फुल तूफान आ जाएगा, फिर आगे नॉर्मल, ठीक है। और इधर भी मैक्स एसी लिखा आता है जब हम क्लिक करते हैं, तो ऐसा कुछ ये है ना भाई। यार टॉप मॉडल में कोई आर्मरेस्ट वगैरह नहीं देती कंपनी, अगर टॉप मॉडल में आर्मरेस्ट आता ना तो भाई मज़ा आता, फिर ना हमारी गाड़ी में भी लग जाता, पर कुछ ना कुछ हम जुगाड़ कर लेंगे आफ्टर मार्केट। अभी मैंने घेरनो वगैरह चेंज नहीं कराई है स्टॉक मतलब बेस मॉडल में यही कुछ आती है। और मेरी गाड़ी भाई थोड़ी फैली फैली रहती है, मतलब कि कुछ सामान वामान इधर उधर पड़ा रहता है।
और बात करें एसी वेंट वगैरह आप देख सकते हो, इसका ये वाला ये डैशबोर्ड भाई बहुत बढ़िया है, ये देख सकते हो। और छः एयरबैग मिलते हैं इस गाड़ी के अंदर आपको, सीट में भी मिलेंगे दोनों सीटों में, फ्रंट भी मिलेंगे दोनों साइड, और पीछे भी आपको एयरबैग मिलते हैं। अब तो कंपलसरी हो गए कि छः एयरबैग गाड़ी के अंदर देने ही देने हैं। तो सेफ्टी की बात करें तो सेफ्टी इसके अंदर बढ़ जाती है। बहुत बंदे कहते हैं तीन सिलेंडर लिख के भाई वो भेज देते हैं, मेरे को पता है क्या तीन सिलेंडर भेज के कमेंट कर देते हैं, और वो ज़ीरो सेफ्टी रेटिंग है। भाई एक बार जाके देख तो लो गाड़ी के बारे में, गाड़ी में क्या क्या सेफ्टी है नहीं है। स्विफ्ट के नाम से ना भाई बंदे इतने ज़्यादा वो हैं कि मतलब मेन ना स्विफ्ट नाम आते ही गाड़ी का तो भाई वो सेफ्टी को रिलेट करते हैं कि भाई सेफ्टी नहीं होगी गाड़ी के अंदर, जैसे कि स्विफ्ट है तो। तो इस गाड़ी के अंदर भाई सेफ्टी है, अच्छी खासी सेफ्टी है। इसकी रेटिंग शायद चार के आसपास आई है। छह एयरबैग जहाँ मिल जाते हैं गाड़ी के अंदर तो थोड़ी सेफ्टी भी वैसे बढ़ जाती है। और पहले दो आते थे इसके अंदर, तो कहीं ना कहीं पहले वाली स्विफ्ट से तो ज़्यादा सेफ्टी है इसके अंदर। और अभी पता नहीं है कि कंफर्म नहीं है कि भाई इसकी सेफ्टी रेटिंग मेरे हिसाब से मैंने रील वगैरह देखी थी तो फोर के आसपास आ रही थी। अब वो यहाँ की है या बाहर की, एक बार वो मेरे को कंफर्म कर देना आप कमेंट बॉक्स में ना। और बात करें तो भाई इतने पैसे में और क्या ही लोगे। अब बंदे कहेंगे टाटा पंच ले, तो भाई टाटा पंच में ना इतनी लुक नहीं है, मतलब बाद में ना भाई सर्विस वगैरह में भाई इसमें बहुत दिक्कत परेशानी है टाटा के अंदर ना, जैसा हमने सुना है और रिव्यूज़ वगैरह हमने लिए हैं गाड़ियों के, तो टाटा के अंदर भाई वो मज़ा नहीं है। अब सेफ्टी भाई देखो, सेफ्टी सब चीज़ नहीं होती, लुक्स भी होती है, सब चीज़ होती है, एक पावर में भी मज़ा होना चाहिए। पीछे आपको पीछे वाले शीशे पे डिफोगर वगैरह मिल जाता है, पहले वाले स्विफ्ट के अंदर ऐसा कुछ आता नहीं था। तो भाई पूरी चीज़ें ये थी और अच्छी चीज़ें मैंने आपको गिनवा दी हैं। पावर में भाई अगर मैं बात करूँ तो एक छोटा सा लैग आपको फील होगा बस, अगर पावर से कोई इतना ज़्यादा रिलेट नहीं है तो भाई आप ले सकते हो इसको, तो बढ़िया है गाड़ी। बस थोड़ी सी एक नॉइज़ भी आपको मिलेगी इसके इंजन की और हल्की वाइब्रेशन भी गाड़ी के अंदर है। तो ऐसी ये पूरी वीडियो रहने वाली है। अगर यहाँ तक वीडियो देख ली हो, हमने टोटल सब चीज़ बता दिया है। यहाँ तक वीडियो देख आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ।